Hello guys, welcome to YTR Tech.
दोस्तों आज की जो वीडियो है वो स्पॉन्सर्ड बाय है 11wickets.com। दोस्तों हमारी जो वीडियो है वो एक मिनट में शुरू होने वाली है। दोस्तों पहले मैं वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपको यहाँ पर जो है थोड़ा सा 11 विकेट्स के बारे में बताना चाहता हूँ, क्योंकि यहाँ पर जो है एक फैंटेसी चल रही है, क्योंकि आईपीएल चल रहा है तो यहाँ पर जो है वो फैंटेसी चल रही है कि आप यहाँ पर ऑनलाइन अर्निंग इस ऐप के द्वारा कर सकते हैं। जब इस पे आप लॉगिन हो जाएंगे, मैंने सारे जो है लिंक्स डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं, तो आपको जो है अगर आप नया अकाउंट खोलते हैं तो आपको यहाँ पर जो है हंड्रेड एक रुपीज़ यानी कि एक सौ एक रुपये का यहाँ पर जो है वो मिल जाएगा, जिससे आप जो है इस गेम में लगा सकते हैं और इससे काफ़ी अच्छी अर्निंग कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों आपको जो है यहाँ पर अगर आप अपने दोस्त को रेफर करते हैं या कुछ इस प्रकार की, तो दोस्तों आपको यहाँ पर जो है वो बोनस भी मिलता है, जिससे आप काफ़ी सारी अर्निंग कर सकते हैं। दोस्तों आप यहाँ पर देख लीजिए, मेरे को 155 बोनस यहाँ पर मिला हुआ है। तो दोस्तों इस प्रकार से आप ऑनलाइन अर्निंग कर सकते हैं और मैच का मज़ा भी ले सकते हैं।
तो दोस्तों अब हम बढ़ते हैं हमारी वीडियो की तरफ। तो दोस्तों यहाँ पर MIUI 10.3 की जो सीरीज शुरू हुई हुई है, काफी सारे डिवाइसों को जो है अपडेट मिल रही है, पर अभी भी काफी सारे डिवाइसेस बाकी हैं। तो दोस्तों आज की हमारी इस वीडियो में हम आपको सारी इंफॉर्मेशन देने वाले हैं कि आपको आपके डिवाइस में, यानी कि आप कोई भी Xiaomi का डिवाइस यूज कर रहे हैं, यहाँ पर आप थंबनेल पे देख लीजिए जितने भी डिवाइसों के मैंने नाम लिखे हैं। तो आज मैं आपको सारी इंफॉर्मेशन देने वाला हूं कि आपको आपके डिवाइस में कब तक अपडेट देखने को मिलेगी MIUI 10.3 की सीरीज की। तो दोस्तों वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा, तभी आपको सारी जानकारी हो पाएगी आपके डिवाइस के बारे में। तो दोस्तों यहाँ पर ये जो सारी न्यूज निकल कर आ रही है, ये जो है वो मैं डिफरेंट डिफरेंट सोर्सेज से इकट्ठा करता हूँ, तभी आपको ये सारी इंफॉर्मेशन देता हूँ। बाकी दोस्तों वो Xiaomi पे डिपेंड करता है कि उनकी जो फीडबैक कैसी चल रही है, कभी कभार थोड़ी बहुत डिले हो भी जाती है अपडेट के लिए। तो दोस्तों वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज कर लीजिएगा और बेल का आइकन भी दबा दीजिएगा ताकि हमारी नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों अब हम यहाँ पर बात कर लेते हैं। पहले तो Redmi Note 6 Pro, Redmi Y2, Redmi 6 and Redmi 6A, इन तीनों डिवाइसों के लिए MIUI 10.3 की जो सीरीज शुरू हुई हुई है उनकी अपडेट मिल चुकी है। अगर आपको अपडेट नहीं मिली है, आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप इसको जो है वो अपडेट कर सकते हैं। अब आप जो है ग्लोबल से बेटा एंड बेटा से ग्लोबल भी आ सकते हैं। तो दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पर Redmi Note 7 Redmi Note 5 Pro and Redmi 6 Pro की। दोस्तों इन तीनों डिवाइसों के लिए यहाँ पर चाइना में अपडेट रिलीज हो चुकी है, पर यहाँ पर इंडिया में अभी भी नहीं हुई है। तो दोस्तों जो न्यूज के हिसाब से इन डिवाइसों के लिए अपडेट किसी भी दिन जो है वो रिलीज की जा सकती है। दोस्तों हमको ये अपडेट जो है मेरे हिसाब से जो है 20 तारीख से पहले देखने को मिल जाएगी, उससे पहले भी जो है बहुत ही आसानी से मिल सकती है, पर यहाँ पर जो फीडबैक चलती है उस पर डिपेंड हो जाता है। पर दोस्तों किसी भी दिन जो है वो Redmi Note 5 Pro, Redmi 6 Pro and Redmi Note 7 के लिए इंडिया में MIUI 10.3.1 की जो अपडेट है वो जल्दी रिलीज हो जाएगी। दोस्तों Redmi Note 7 के लिए MIUI 10.3.4 की अपडेट या 5 की अपडेट है। Redmi Note 5 Pro के लिए MIUI 10.3.1 या MIUI 10.3.4 और redmi 6 Pro के लिए जो है वो MIUI 10.3.1 की जो अपडेट है वो किसी भी टाइम रिलीज हो सकती है। तो आप अपना जो है सिस्टम अपडेट चेक करते रहिएगा, आपको बहुत ही जल्द अपडेट देखने को मिल जाएगी। तो दोस्तों अब यहाँ पर हम बात कर लेते हैं Redmi Note 7 Pro के बारे में। दोस्तों Redmi Note 7 Pro को ना ही ग्लोबल में और ना ही चाइना में MIUI 10.3 series की अपडेट अभी तक देखने को मिली है। ग्लोबल में Redmi Note 7 Pro जो है वो रिलीज हुआ ही नहीं है और यहाँ पर सिर्फ चाइना एंड इंडिया में ही Redmi Note 7 Pro release हुआ है। पर दोस्तों यहाँ पर जो है टेस्टिंग चल रही है, हमें उम्मीद है कि इसी मंथ में जो है यानी कि मई के मंथ में इकतीस तारीख से पहले Redmi Note 7 Pro में भी MIUI 10.3.1 की जो अपडेट है वो देखने को मिल जाएगी। तो दोस्तों अब यहाँ पर हम बात कर लेते हैं Redmi 5 and Redmi 5A की। तो दोस्तों जितनी भी अपडेट्स अभी तक इन दोनों डिवाइसों के लिए यहाँ पर रिलीज हुई हैं वो ऑलवेज सस्पेंडेड कर दी गई हैं। दोस्तों इसमें जो है काफी ज्यादा टेस्टिंग हो रही है, इसी वजह से थोड़ी सी यहाँ पर डिले हो रही है। पर दोस्तों इसी मंथ इन दोनों डिवाइसों को भी अपडेट देखने को मिल जाएगी। तो अगर हम यहाँ पर बात करें Redmi Note 4, Redmi Note 5, Redmi 3S and Mi Max 2, तो दोस्तों मेरे को काफी क्वेश्चन आते हैं इन तीनों डिवाइस, इन चारों डिवाइसों के बारे में। तो दोस्तों इन चारों डिवाइसों के लिए भी जो है MIUI 10.3 की सीरीज की जो है वो अपडेट चालू है। ऐसा नहीं है कि अपडेट नहीं आएगी, अपडेट चालू है, उसकी टेस्टिंग हो रही है। पर जो न्यूज एंड लीक्स के हिसाब से आपको ये अपडेट जो है वो 10 से 12 जून से पहले पहले देखने को मिल जाएगी। दोस्तों इस प्रकार की जो है वो सारी इंफॉर्मेशन यहाँ पर निकल कर आई है, तो मैंने जो है अपने तरफ से सारी आपको इंफॉर्मेशन बता दी है। तो अगर हम यहाँ पर बात करें Redmi Y1 की, तो दोस्तों उसको भी जो अपडेट है वो 10 तारीख से पहले देखने को मिल जाएगी। ऐसा नहीं है कि उसको अपडेट नहीं मिलेगी, उसको भी ये 10 जून से पहले अपडेट देखने को मिल जाएगी। तो दोस्तों यही एक इन्फॉर्मेशन आज आपको देनी थी। होपफुली आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही।